हेलो, rajasthani Rekha ki rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम matar की एक स्पेशल सब्ज़ी बनाएंगे। इसे बनाना भी बहुत आसान है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है और टेस्ट के साथ साथ ये हेल्दी भी है क्योंकि इसे हम बिल्कुल कम तेल में बनाएंगे। सबसे पहले मैंने ये 250 ग्राम छिले हुए matar ले लिए। इसे हमें दरदरा सा पीस के तैयार करना है। ये देखिए, हमें ऐसा दरदरा सा पीसना है, पेस्ट नहीं बनाना है। और इसमें हमने 2 चम्मच पानी डाला था तो ये अच्छे से पीस के तैयार हो गया है। अब हम इसे एक कटोरी में निकाल लेते हैं। ये हमने सारा पेस्ट एक कटोरी में निकाल लिया है और अब हम इसमें 3 चम्मच बेसन ऐड करेंगे। आप जितने लोगों के लिए बना रहे हैं उस हिसाब से आप सारे मेजरमेंट कर लीजिए। और अब हम इसमें सूखे मसाले डाल देंगे। तो आधा चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है, आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच इसमें हम हल्दी पाउडर डालेंगे। 1 चम्मच हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। आप चाहे तो ताज़ा अदरक लहसुन को ग्रेट करके भी ले सकते हैं। और 1 चम्मच हम इसमें तेल डालेंगे। इससे हमारी matar की बड़ियाँ बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको लगे कि हमारा बैटर थोड़ा गीला है तो आप इसमें 1 चम्मच बेसन और ऐड कर सकते हैं। मुझे ये परफेक्ट लग रहा है। थोड़ा सा मिश्रण हम लेंगे और इसे हाथ में घुमाएंगे। अगर ये अच्छे से शेप बन रहा है तो परफेक्ट। अगर आपको गीला लग रहा है तो आप थोड़ा बेसन और डाल दीजिए। और अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट हो गए हैं और ये देखिए हमारा बैटर तैयार है। अब हम एक छलनी लेंगे और उसमें थोड़ा सा ऑयल लगा के उसे ग्रीस कर देंगे। ऐसी छलनी सभी के पास मिल जाती है तो हम ये छलनी ले लेंगे। अगर आपके पास इडली का कुकर है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम बैटर को एक बार मिक्स कर लेते हैं और इसकी छोटी-छोटी बड़ियाँ बनानी है हमें। जैसे हम मूंग दाल की बड़ी बनाते हैं वैसे छोटी-छोटी बड़ियाँ बना के पूरी प्लेट में फैला देंगे अच्छे से। ये देखिए, आप ऐसे बनाएंगे तो बिल्कुल आराम से बनके तैयार हो जाएगी। थोड़े-थोड़े हमें स्पेस रखना है, नहीं तो ये सारी एक साथ मिक्स हो जाएगी। इसी तरह हमें पूरी छलनी में अच्छे से बड़ियाँ बना के रख लेनी है। एक बार में जितनी आ जाए उतनी आपको एक बार में बना लेनी है। अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो आप 2 बार में भी बना के तैयार कर सकते हैं। ये मैंने कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें हम 3 प्याज डालेंगे और 3 टमाटर लिए। इनको मैंने बीच में से काट लिया है। 2 हम इसमें हरी मिर्च लेंगे और 10 से 12 कलियाँ लहसुन की।
जब तक ये नीचे पकेंगे तब तक हम ऊपर छलनी रख के हमने जो बड़ियाँ बना के रखी है मटर की वो पका लेंगे। हमें थोड़ी देर के लिए बड़ियों को खुले में पकाना है। जब उनका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तब हम उसे ढक के पकाएंगे। दस मिनट हो गए हैं और ये देखिए हमारी बड़ियाँ अच्छे से पक चुकी है। एक नाइफ़ लेंगे और उसमें ऐसे डालेंगे तो पता चल जाएगा कि हमारी बड़ियाँ अच्छे से स्टीम हो चुकी है। अब हम इन्हें साइड में निकाल लेते हैं। और ये देखिए हमारे प्याज, लहसुन, टमाटर सब भी अच्छे से पक चुके हैं। इन्हें हम मिक्सी के जार में निकाल लेते हैं। अगर आपने बड़ियों को पकाते टाइम पानी ज़्यादा डाला है तो आप इसे छान के भी ले सकते हैं, वो पानी आप बाद में ग्रेवी में यूज़ कर सकते हैं। ये हमने प्याज टमाटर को ठंडा होने के बाद पीस के तैयार कर लिए, हमारा पेस्ट बन के तैयार हो चुका है और बड़ियाँ भी अब हमारी ठंडी हो गई है तो इन्हें हम एक कटोरी में निकाल लेते हैं। छलनी को हमने अच्छे से ग्रीस किया था तो ये बड़े ही आराम से निकल के तैयार हो जाएगी। ये हमने सारी बड़ियाँ इसमें निकाल ली है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें दो टेबल स्पून तेल डालेंगे। तेल हम इसमें ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे, बिल्कुल कम तेल में ये सब्ज़ी बनाएंगे। थोड़ा सा जीरा डाल के चेक कर लेते हैं कि हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। ये देखिए जीरा चटक गया। अब हम इसमें सूखे मसाले डाल देते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। इन सबको एक बार चला लेंगे। प्याज टमाटर तो हमारे पहले से ही पके हुए हैं, इसलिए हमने मसाले तेल में ही डाल दिए ताकि ये जल्दी से पक जाए। और अब हमने जो पेस्ट बना के रखा है वो इसमें डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कटोरी में थोड़ा सा पानी डाल के वो ले लेंगे ताकि हमारा मसाला वेस्ट ना जाए। ग्रेवी को हमें सिर्फ दो मिनट के लिए पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हमारे प्याज टमाटर तो पहले से ही पके हुए हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक हमने पहले बड़ियों में डाला है तो ये सिर्फ ग्रेवी के लिए नमक डालना है, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालना, ज़्यादा डल जाएगा तो फिर सब्ज़ी का टेस्ट बिगड़ जाएगा। ये देखिए ग्रेवी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। अब हमने जो मटर का पेस्ट बना के रखा था उसमें से दो चम्मच पेस्ट इसमें डाल देंगे। इससे हमारी, इससे जब हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी तो उसमें से पानी अलग नहीं जाएगा। और इसमें आपको तेल दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि हमने बिल्कुल कम तेल में ये सब्ज़ी बनाई है। अगर आपको ज़्यादा तेल चाहिए तो आप तेल की मात्रा थोड़ी बढ़ा सकते हैं। मैंने इसे बिल्कुल हेल्दी तरीके से बनाया, इसलिए तेल भी कम यूज़ किया है और जो बड़ी है उनको भी स्टीम किया है। ये हमारी ग्रेवी बनके तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें थोड़ी सी मलाई ऐड कर देंगे। इससे सब्ज़ी का टेस्ट थोड़ा रिच आए।
मलाई मिक्स हो गई है, अब हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे। आप ग्रेवी जितनी गाढ़ी पतली रखना चाहते हैं उस हिसाब से पानी ऐड कर दीजिए और एक बार सब्जी को चला लेंगे। अब हम कढ़ाई को ढक देंगे ताकि ग्रेवी में जल्दी से उबाल आ जाए। ये देखिए, ग्रेवी में अच्छे से उबाल आ गया है और काफ़ी गाढ़ी भी हो गई है। अगर आपको ग्रेवी गाढ़ी लग रही है तो आप इसमें थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं। अब हमने जो बड़िए बना के रखी थी वो इसमें डाल देंगे। ये सब्ज़ी चार लोगों के लिए काफ़ी है। आप जितने लोगों के लिए बना रहे हैं आप उस हिसाब से सारी चीज़ें मेजर कर लीजिए। एक बार सब्ज़ी को चला लेंगे और दो मिनट के लिए हम सब्ज़ी को ढक के पकाएंगे ताकि सारे मसाले एक दूसरे के साथ एब्जॉर्ब हो जाए। ये देखिए, हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये सब्ज़ी गाढ़ी लगे तो आप थोड़ा पानी और ऐड कर लीजिए और अगर आपको यह सब्ज़ी और ज़्यादा गाढ़ी पसंद है तो इसे आप थोड़ी देर और पका लीजिए। अब हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। ये हमारी मटर की हेल्दी सब्ज़ी बनके तैयार है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अब हम इस सब्ज़ी को सर्व कर लेते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करना। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर रोज़ मेरे चैनल पर नई नई रेसिपी देखने को मिले। और आपको कोई और रेसिपी देखनी है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।